हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल सभी को। जीएस सुनकर में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। अच्छा, हम बात करेंगे nios Deled को लेकर बड़ी अपडेट क्या है। जैसा कि आपको बता दें, गुवाहाटी हाई कोर्ट केस का ऑर्डर से बड़ा खुलासा हुआ है, नोटिस है, खुशखबरी भी है कहीं ना कहीं nios Deled विद्यार्थियों के लिए। जैसे कि हमने थंबनेल में लगा रखा, अभी तक इसमें आर्डर में हमने पूरा कुछ चीज़ें मेंशन की थी बाकी, लेकिन अब इस आर्डर में एकदम डिटेल में बात करेंगे और क्या खुलासा है, क्या आर्डर है। चलिए देख लेते हैं आर्डर में क्या चीज़ें मेंशन की गई हैं। आप देखेंगे डब्ल्यू पी सी नंबर देख सकते हैं one zero six one oblique two thousand twenty, fill भाई उनतीस एक दो हज़ार चौबीस को। रजिस्ट्रेशन नंबर है four seven seven oblique two thousand twenty three. Dayanand Doel and others हैं। इसमें और देखेंगे बहुत सारे पिटिशनर हैं। पिटिशनर को पहले भी हमने मेंशन किया था कि बहुत सारे इसमें पिटिशनर हैं, लेकिन अभी जो एक पिटिशनर है इस समय एक सौ, एक सौ दो पिटिशनर हैं, जो सूफिया खातून लास्ट है। उसके बाद आप देखेंगे जो रिस्पोंडेंट है, रिस्पोंडेंट मेन था, इसमें रिस्पोंडेंट किसको किसको बनाया गया है, the, the, the state of Assam and others. उसके बाद एडवोकेट्स के देखेंगे, उसके बाद director of elementary education government of Assam, elementary education government Assam को बनाया गया। तो उसके बाद द यूनियन ऑफ इंडिया, उसके बाद national council of teacher education N C T, उसके बाद N I U S national school of teaching, इनको, इनको क्या बनाया गया, पार्टी बनाया गया। पार्टी मतलब कि आप समझ सकते हैं कि इन, इन्हीं को लेके एक केस किया गया था। अब पहली बात को ये समझना केस क्या था। असम में भर, शिक्षक भर्ती आती है। शिक्षक भर्ती में क्या होता है कि nios Deled को साफ साफ मना कर दिया जाता है कि इनको भर्ती में या इनको वहाँ जो प्रक्रिया चल रही इस बहाली प्रक्रिया में नहीं लेंगे। विद्यार्थी कहाँ चले जाते हैं, supreme court, sorry high court चले जाते हैं। हाई कोर्ट में देखेंगे केस है, इसमें देखेंगे पहला क्या है, दिखा है कि याचिकाकर्ताओं के वरिष्ठ वकील विद्वान वकील जोशी हजारिका को सुना गया। इसमें नोटिस दूसरा पहला था, उसमें नोटिस दूसरा नोटिस, नोटिस नंबर अट्ठाईस दो दो हज़ार चौबीस को वापस किया जा सकेगा। तीसरा है कि श्री डी डी मौकिला विद्वान अधिवक्ता आर के, मतलब जो भी वकील था उन्होंने अपनी बारे बा, अपनी बातों को स्पष्ट तौर पर रखा। नोटिस को स्वीकार करते हुए, मतलब उनकी जो नोटिस दी गई थी ये सारी नोटिसों को स्वीकार करते हुए केंद्र सरकार के विद्वान वकील श्री के गंगोई ने श्री के गंगोई ने प्रतिवादी संख्या तीन में नोटिस स्वीकार करते हुए, चूँकि प्रतिवादी ने एक दो तीन विभिन्न प्रतिनिधित्व किया गया है, इसलिए उन उपरोक्त को ध्यान में रखते हुए औपचारिक रूप से इसकी आवश्यकता समझी जा रही। कहने मतलब कहने मतलब साफ साफ इसमें मेंशन किया गया कि जितने सारी चीज़ें याचिकाकर्ताओं ने लगाई उसको हम स्वीकार करते हैं, इस पर हम डिस्कस किया जाएगा। जैसे कि जैसा वरिष्ठ वकील ने कहा, इस जजमेंट में साफ साफ लिखा गया है। और आपने देखा होगा कि प्रतिवादी किसको किसको बनाया गया। तो इन सारी चीज़ों को हमने कहा कि उन्होंने कहा ना कि हम नोटिस को एक्सेप्ट करते हैं। आपने देखा होगा इसकी कई सुनवाई हुई, लेकिन सुनवाई के बाद भी इसमें सारी चीज़ें क्लियर नहीं हो पाई। क्लियर कहें क्यों नहीं हो पाई? क्योंकि आप जानेंगे कि भारत सरकार चाहे उतना एन सी टी हो, ये भारत सरकार की संस्था है, तो इसमें जो चीज़ें हाई कोर्ट बार बार इनसे कहता है कि आप सारे अपनी सारी अपनी सारी चीज़ों को स्पष्ट की स्पष्टी करें। तीसरा देखेंगे इसमें लिखा है चूँकि प्रतिवादी संख्या एक दो तीन में निश्चित प्रतिनिधित्व किया गया था, इसीलिए उपरोक्त में से कोई भी औपचारिक कदम उठाने की आवश्यकता नहीं है। मतलब कि अभी यह जो सारी चीज़ को नोटिस है इसको हम देख रहे हैं, इसमें कोई औपचारिक कदम उठाने की ज़रूरत नहीं है। याचिकाकर्ताओं ने थ्री दिनों के तीन दिनों के भीतर इसको पंजीकरण द्वारा प्रतिवादी संख्या चार पाँच में नोटिस की सेवा में कदम उठाए जाएँ उठाए होंगे उठाने होंगे। याचिकाकर्ताओं ने शासन को के, के अंतरिम निर्देश तक देने का प्रार्थना के अनुसार उन पर विचार किया जा रहा है, जिसके याचिकाकर्ताओं ने वैकल्पिक रूप से प्रार्थना की थी। इसमें शिक्षा निदेशक असम द्वारा दिनांक छब्बीस ग्यारह छब्बीस ग्यारह दो हज़ार तेईस के जारी किए गए विज्ञापनों को जारी रखा जाएगा और राज्य में प्राथमिक विद्यालयों में सहायक शिक्षक भर्ती के पदों के लिए भरने के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए थे। उसमें निर्देश दिया जाता है याचिकाकर्ताओं के उक्त विद्यालय के अनुसरण करते हुए वो आवेदन जमा करने होंगे। कहने मतलब साफ साफ इसमें कहा गया है कि nios Deled विद्यार्थियों को भी इस जो असम में शिक्षक भर्ती निकाली गई उसमें विज्ञापन में जारी करने होंगे, क्योंकि जब अगर ये चीज़ें क्लियर हो जाती हैं तो उनको विज्ञापन को क्या करना पड़ेगा, विज्ञापन के माध्यम से उनको भी भर्ती करने का मौका मिलेगा। बार बार आप देखेंगे इसमें क्या चीज़ कहीं मतलब कहीं ना कहीं कि जजमेंट आपने देखेंगे तो उन्नीस बीस पेज का जजमेंट है, इसमें नोटिस भी इस चीज़ को मेंशन की गई है कि जब तक ये सारी चीज़ें क्लियर नहीं हो जाती हैं तब तक विद्यार्थियों को, को पूरा है कि इसमें क्या करेंगे, भाग ले सकेंगे। कहने का मतलब कहीं ना कहीं ये चीज़ चीज़ें मेंशन की गई थी कि जो nios Deled के विद्यार्थी उनको भी भाग लेने का मौका दिया जाएगा जब तक ये प्रतिवादी मतलब जो वकील थे इस चीज़ को उन्होंने हाई कोर्ट में मेंशन किया तो कहा कि भाई ठीक है, आपको सारी चीज़ें हम एक्सेप्ट करते हैं और ये संस्थान जो हैं जिनके खिलाफ या जिनके प्रतिवादी बनाया गया था उनसे जब तक सारी चीज़ें क्लेरिफाई नहीं हो जाती। दूसरी चीज़ है कि उसने हाई कोर्ट ने क्या कहा था, हाई कोर्ट ने इस चीज़ को मेंशन किया था, साफ साफ आप देखेंगे कि इसमें सारी चीज़ को पैराग्राफ वाइज उन्होंने मेंशन किया। जैसे कि जो वरिष्ठ वकील थे उन्होंने इस बात को चर्चा की भाई सर ये पहला जो जजमेंट आता है, कौन सा जजमेंट, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट आने से पहले Patna high court, Uttarakhand high court ने nios Deled को भर्ती प्रक्रिया में शामिल करने के लिए जजमेंट आर्डर जारी किया था और कहीं ना कहीं उनको भी केस को अटैक किया गया था। तीसरी चीज़ इसमें मेंशन की गई थी कि ये सर सुप्रीम कोर्ट में जजमेंट जो आया गजट को लेकर था, कहीं एनसीटी से अब जवाब मांगा गया कि हाँ भाई ये ऑनगोइंग भर्ती प्रक्रिया से के बाद जो जजमेंट आता है क्या ये चीज़ें वैलिड हो या ना हो। लेकिन अभी एनसीटी ने अभी तक अपने सारी चीज़ें को क्लियरिफाई नहीं किया। कहने मतलब एनसीटी ने इस पर जवाब अभी प्रेषित नहीं किया है। प्रेषित मतलब है अभी तक उसने अपना लिखित कोई जवाब हाई कोर्ट में दिया नहीं। जब तक हाई कोर्ट में जवाब नहीं दिया जाएगा तब तक हाई कोर्ट से कोई क्लियरिफिकेशन मतलब कोई डायरेक्ट या कहते हैं ना जो पूरा क्लियर जजमेंट नहीं आ पाएगा। इसकी कई सुनवाई हो चुकी है। अगली सुनवाई के लिए आपने देखे होंगे लास्ट में नोटिस में साफ साफ मेंशन किया गया है कि इनको चार सप्ताह का समय दिया गया है। चार सप्ताह मतलब कि आप आप देखेंगे अट्ठाईस मार्च को इनका चार सप्ताह पूरा हो गया है। अब एनसीटी से एनसीटी इसमें जवाब देगा और इसी जवाब से लेके आगे आने वाले फैसले पर पूरा चीज़ें दारोमदार घिरा है। कहीं ना कहीं विद्यार्थियों को इस चीज़ से उम्मीद भी है कि जो हाई कोर्ट्स है, आप देखेंगे एक इकलौता हाई कोर्ट है जो nios Deled का केस अभी तक रनिंग पीरियड में है, कहीं ना कहीं इस पर उसके पक्ष में, nios Deled के पक्ष में है। आप देखेंगे ना इसमें साफ साफ कहा गया है कि याचिकाकर्ताओं के वरिष्ठ वकील ने इस बात को स्पष्ट किया है कि उन्नीस दो दो हज़ार चौबीस को द्वारा दृष्टित करना है कि याचिकाकर्ताओं ने उन्नीस दो दो हज़ार चौबीस की प्रतिवादी संख्या के जो जो पत्र में भेजा था, जो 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 मेंशन किया गया था, कहने में कहने मतलब जैसा कि एनसीटी को, उसके बाद भारत सरकार को, यूनियन ऑफ इंडिया को, दूसरा चीज़ था कि असम के असम असम सरकार से जो शिक्षा विभाग से उससे भी जो चीज़ें मांगी गई थी, आप सारी चीज़ को क्लियरिफाई करें कि भाई आपने देखेंगे। देखिए चौथा नंबर था क्या था, national council of teacher education, इनसे। दूसरा पांचवा पॉइंट था क्या था, nios से। nios से इन बात कहेगी क्योंकि इन्हीं चार पॉइंट का मुद्दा बनाया गया था, ये चारों, दूसरा चौथा और पांचवा पॉइंट को कि एनसीटी से मेन जाओ, क्योंकि कहीं ना कहीं एनसीटी ये संस्था, हम देखो कहते हैं ना मन वही संस्था है जो nios Deled कराती है। अगर आपने डीएलएड कराया तो ये सारी चीज़ें आप क्लियरिफाई करिए कि भाई आपने डीएलएड कराया तो अगर क्यों वैलिड नहीं है, क्योंकि आपको तो उन्हीं उन्हीं टीचरों को अनट्रेंड करना था कि भाई हम नौकरी में भर्ती में बहाली में भर पाएँ। तो अब बहाली में जो पहले भर पाए थे, जो पहले टीचर नियुक्त हुए थे, वो अगर ट्रेंड थे तो भी ये अनट्रेंड कैसे हुए हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का वही जजमेंट है, तो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को क्या करना है, हमें वरीयता देनी है, मतलब कहीं ना कहीं हमें उसको उसका सम्मान करना है। तो इसीलिए हाई कोर्ट भी अभी थोड़ा सा क्या है, हाई कोर्ट एकदम पेचीदा मैटर फंसा है कि भाई हम सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को नकार कैसे सकते हैं। और सुप्रीम कोर्ट देखेंगे, जैसे कि आप देखेंगे पप्पू सर बिहार से जब गए तो उन्होंने कहा नहीं पहले आप हाई कोर्ट से होके आए। तो इसी तरह अब हाई कोर्ट का पटना, ये जो गुवाहाटी हाई कोर्ट का केस है, कहीं ना कहीं nios Deled के पक्ष में है। और पक्ष में भी आपने देखा होगा कि कहीं ना कहीं इन सारी चीज़ों से उन्होंने क्लेरिफाई मांगा है, क्या क्लेरिफिकेशन मांगा कि आपसे इस चीज़ को स्पष्टीकरण दे, लिखित प्रमाण दे, तो फिर आगे की प्रोसीडिंग हो पाए, कहने का मतलब आज आगे की सुनवाई हो पाए। आप देखेंगे इसमें साफ साफ नोटिस में इस चीज़ को मेंशन किया गया कि हम nios Deled को भर्ती में शामिल करने का मौका देना चाहिए। जिस तरह प्रतिवादियों के है देखेंगे इसमें नौ दो दो हज़ार चौबीस को इसकी सुनवाई होती है ऑनरेबल जस्टिस सुमन श्याम के बीच में और बी बिश्नोई की बेंच में जैसी है। Having the heard of the learned counsel of the parties in quite the some time of the deem opportunity to direct the state of provisional allow to applicant in apply the recruitment process of the advertisement number date छब्बीस ग्यारह दो हज़ार तेईस प्रोवाइडेड सच the application. कहने में साफ साफ इसमें कहा गया कि भाई एप्लीकेंट को मौका दिया जाना चाहिए, एप्लीकेंट को मौका दिया जाना चाहिए जो nios Deled, क्योंकि कहीं ना कहीं nios Deled ही विद्यार्थी केस करते हैं, तो nios Deled विद्यार्थियों को साफ साफ तो अभी तक देखिए जजमेंट तो नहीं आया है, लेकिन कहीं ना कहीं इस नोटिस में इस चीज़ को मेंशन जरूर किया गया है कि विद्यार्थियों को मौका दिया जाना चाहिए। लेकिन हाईकोर्ट अभी तक जब तक पूरा क्लेरिफाई केस है, क्योंकि अभी अगली सुनवाई इसको लगी है। अब ये चार वीक का उनको समय दिया गया था, चार वीक बाद आठ वीक का समय दिया गया था, आठ वीक कंप्लीट हो चुका। अब अट्ठाईस मार्च को, अट्ठाईस मार्च आप देखेंगे, अट्ठाईस मार्च को इसका उनका जो एनसीटी को जो समय ड्यूरेशन दिया गया था वो कंप्लीट होगा। तो अब देखिए एनसीटी क्या चीज़ इसमें सबमिट करता है और देखेंगे आप एनसीटी अपनी वेबसाइट पे कुछ ना कुछ पर डे चेंज कर रहा है। और ये चेंज करने से क्या है, जैसे कि अब देखेंगे चुनाव है तो कहीं ना कहीं विद्यार्थी जो संस्था है, सरकार की संस्था, सरकार क्या चाहती है कुछ समझ में नहीं आ रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं सरकार अगर चुनाव के ही दम पे अगर कुछ करना चाहती है तो भाई nios Deled को वैलिड करा दे। विद्यार्थी को क्या चाहिए, जॉब चाहिए। तो इस तो कहीं ना कहीं अब देखिए क्या होता है, जब तक जजमेंट नहीं आता है तब तक क्लियरिफिकेशन, मतलब जब तक जजमेंट क्लियरिफाई नहीं हो जाता, एकदम डायरेक्ट ये नहीं होता कि हाँ इनको मान्य किया जाएगा, इनको भर्ती में शामिल किया जाए, तब तक कहना कुछ मुश्किल है। लेकिन जिस तरह रवैया दिख रहा है, जिस तरह रुख दिख रहा है, कहीं ना कहीं nios Deled को शामिल करने की ही बात में फो, फोकस किया जा रहा है। दूसरी चीज़ ये है कि जब तक स्पष्टीकरण एकदम क्लियरिफाई देख, जब जब तक एनसीटी नहीं देगा, कहने का मतलब मेन एनसीटी है, एनसीटी जब तक पूरा क्लियरिफाई नहीं करेगा तब तक हाई कोर्ट से भी जजमेंट नहीं आएगा। तो खबर यही थी। अगर वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। शिक्षक भर्ती पल पल की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद साथी, नमस्कार। सभी के दिन शुभ हो। आई I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दूसरी चीज़ है कि हमने जो भी चीज़ें कही हैं आप देखेंगे जाके आप पटना गुवाहाटी हाई कोर्ट पर आप सारी चीज़ों को देख सकते हैं। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद साथी, नमस्कार।